जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। जब से अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा हुई है तब से काशी मथुरा के बारे में काफी बातें होने लगी। अब कई लोगों के मन में सवाल उठता है कि भाई काशी मथुरा में क्या है आखिर ऐसा। तो देखिए, सोशल मीडिया के ऊपर आपको थोड़ा सा ही सर्च करना, आपको सब चीजें मिल जाएंगी। लेकिन मथुरा के बारे में एक बहुत ही अहम जानकारी आज मैं आपको देने वाला हूं। दरअसल ASI की एक रिपोर्ट में मथुरा की जो मस्जिद है, शाही ईदगाह मस्जिद, उसको लेकर और औरंगजेब को लेकर कुछ बातें कही गई हैं जो कि वाकई में हिंदू पक्ष के दावे को और भी ज्यादा मजबूत करने वाला काम करेंगे। इन सब चीजों के बीच में सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या सभी मस्जिदों के बारे में कुछ धीरे-धीरे करके ऐसी बातें होने लगेंगी? तो देखिए, ऐसा नहीं। हिंदुओं के कुछ प्रमुख आस्था के स्थल हैं। अयोध्या को और मथुरा को तो वैसे भी भारत की सांस्कृतिक राजधानी कहा जाता है। ऐसे में श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के कोषाध्यक्ष गोविंद देव गिरी महाराज ने रविवार को काशी मथुरा को लेकर एक बड़ी बात कही। उन्होंने कहा कि पुणे में एक कार्यक्रम के दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद उन्होंने कहा कि अयोध्या के बाद काशी और मथुरा के धार्मिक स्थलों का शांति से मिल जाने के बाद हम लोग किसी अन्य, किसी भी अन्य जगह के ऊपर कुछ भी नहीं कहेंगे। मतलब मंदिर से संबंधित जो भी मुद्दे होंगे उन सभी मुद्दों को हम छोड़ देंगे। गोविंद देवगिरी महाराज ने प्रेस वार्ता में पूछे गए एक सवाल का जवाब देते हुए कहते हुए कहा कि मैंने पहले ही बता दिया है कि हम तीन मंदिर शांति से मिल जाने के बाद किसी अन्य मस्जिद के ऊपर ध्यान नहीं देंगे। और जाहिर सी बात है ना, हमारी इच्छा है, क्योंकि हम लोगों को भविष्य में जीना है, भूतकाल में नहीं जीना। देश का भविष्य अच्छा होना चाहिए, तो इसलिए यदि समझदारी के साथ ये तीन मंदिर अयोध्या, काशी, मथुरा हमें प्रेम से मिल जाते हैं, फिर हम सारी अन्य बातों को भूल जाएंगे। वहीं एक अन्य सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि उन लोगों को भी प्यार से समझाएंगे। देखो, इन सभी स्थानों के लिए एक बात नहीं बोली जा सकती। कहीं-कहीं समझदार लोग होते हैं, कहीं-कहीं समझदार लोग नहीं होते हैं। जहां जैसी स्थिति है वहां उसी प्रकार से लोगों को समझाने की कोशिश करेंगे। हम कभी भी किसी प्रकार की शा-, अशांति नहीं होने देंगे। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के कोषाध्यक्ष गोविंद गिरी देव महाराज अपने 75वें जन्मदिन के मौके पर 4 फरवरी से 11 फरवरी के बीच कई धार्मिक स्थलों पर कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इसी क्रम में वे पुणे के आलंदी पहुंचे थे, जहां उन्होंने प्रेस वार्ता करते हुए ये सब बातें कही। इस कार्यक्रम में आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत और श्री श्री रविशंकर सहित अन्य लोगों ने भी भाग लिया। आपको बता दूं, करीब 500 सालों के बाद सुप्रीम कोर्ट ने ऐतिहासिक फैसले के बाद राम मंदिर का निर्माण हुआ है। 22 जनवरी 2024 को पीएम नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में मंदिर के गर्भगृह में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की जा चुकी है, लेकिन अभी मंदिर के निर्माण का काम चल रहा है और इस दिसंबर तक निर्माण कार्य को पूरा किया जाएगा। इसके अलावा ज्ञानवापी और मथुरा श्री कृष्ण जन्मस्थान का मामला अदालत में लंबित है। वहीं मुस्लिम समाज चाहे कितना भी दावा कर ले कि किसी भी मुस्लिम शासक ने हिंदू मंदिरों को नहीं तोड़ा, लेकिन सच्चाई इससे काफी अलग है और ऐतिहासिक रिकॉर्ड इसकी पुष्टि भी करते हैं। मथुरा के श्री कृष्ण जन्मभूमि को तोड़कर वहां मुगल आक्रांता औरंगजेब ने शाही ईदगाह ढांचा बनवाया था। एक RTI के जवाब में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण मतलब कि ASI ने ऐतिहासिक तथ्यों के आधार पर यह बात कही।
दरअसल उत्तर प्रदेश के मैनपुरी के रहने वाले अजय प्रताप सिंह ने देश भर के मंदिरों के बारे में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण से RTI के तहत जानकारी मांगी थी। इसमें मथुरा का श्री कृष्ण जन्मभूमि के बारे में भी पूछा गया था। इसी के जवाब में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण आगरा ने ऐतिहासिक रिकॉर्ड का हवाला दिया। RTI में दिए गए जवाब में कहा गया है कि अंग्रेजों के शासन के दौरान सन 1920 में इलाहाबाद से प्रकाशित गैजेट में यूपी के विभिन्न जिलों के उनचालीस स्मारकों की सूची दी गई। इसमें सैंतीस नंबर पर कटरा केशवदेव भूमि पर श्रीकृष्ण जन्मभूमि का उल्लेख है। उसमें कहा गया है कि मस्जिद के स्थान पर पहले कटरा टीले पर केशवदेव मंदिर था, जिसे ध्वस्त करके मस्जिद बनाई गई है। पुरातत्व विभाग की पुष्टि के बाद श्रीकृष्ण जन्मभूमि के पक्षकार और कृष्ण जन्मभूमि के वादी एडवोकेट महेंद्र प्रताप सिंह इस महत्वपूर्ण साक्ष्य को 22 फरवरी 2024 को हाईकोर्ट और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में पेश करेंगे। उन्होंने कहा कि यह सरकार का गैजेट है, इसमें स्थिति एकदम साफ करी गई है। श्री कृष्ण जन्मभूमि मुक्ति न्यास के अध्यक्ष एडवोकेट महेंद्र प्रताप सिंह ने आगे बताया कि आगे अगर मंदिर का ASI सर्वे होता है तो RTI में मिला ये जवाब उसमें एक बहुत बड़ा सबूत साबित होगा। उन्होंने कहा कि यह पुरातत्व विभाग के अधिकारियों के द्वारा खुद सूचना दी गई है। आपको बता दूं कि मथुरा का केशवदेव मंदिर बहुत प्राचीन मंदिर है, लगभग 5000 साल पुराना। और कहा जाता है कि जिस जगह पर कंस के कारागार में देवकी के गर्भ से भगवान विष्णु के परम अवतार श्री कृष्ण का जन्म हुआ था, कालांतर में वहीं पर केशवदेव मंदिर का निर्माण हुआ था। श्री कृष्ण के परपौत्र वज्र और व्रजनाभ ने राजा परीक्षित के सहयोग से इस मंदिर का निर्माण कराया था, जिसे समय समय पर अन्य राजाओं ने इसका जीर्णोद्धार कराया। हिंदू पक्ष का दावा है कि मुगल आक्रांता औरंगजेब ने सन 1670 में फरमान जारी करके मथुरा के में भगवा केशवदेव के मंदिर को तोड़ने के लिए फरमान जारी किया था। इसके बाद वहां पर शाही ईदगाह मस्जिद बना दी गई। कहा जाता है कि इस मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए औरंगजेब खुद भी आया करता था। मथुरा का यह विवाद करीब तेरह एकड़ की जमीन के मालिकाना हक से जुड़ा है। श्री कृष्ण जन्मभूमि के पास दस एकड़ जमीन का मालिकाना हक है, जबकि ढाई एकड़ जमीन शाही ईदगाह मस्जिद के पास है। हिंदू पक्ष इस पूरी जमीन पर अपना दावा करता है। हिंदू पक्ष ईदगाह ढांचे को हटाकर श्री कृष्ण जन्मस्थान मंदिर बनाने की भी मांग करता है। और जाहिर सी बात है, हिंदू किसी भी प्रकार से हिंसा का प्रयोग नहीं कर रहे हैं, ना ही अपने हाथ में कोई कानून ले रहे हैं। कानूनी रूप से लड़ाई लड़कर वो इन सब चीजों के बारे में अपनी जानकारी जुटा रहे हैं और पूरे देश के सामने सभी साक्ष्यों को साझा साझा भी कर रहे हैं। इसीलिए कहा जाता है अगर शांति से ये सब चीजें हो जाती है तो बहुत अच्छी बात है, वरना कानूनी रूप से तो भाई सभी लड़ ही रहे हैं। मेरे इस वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।